हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. आज की मूवी हांगकांग की one of the best movie मानी जाती है, जिसकी आईएमडीबी रेटिंग भी एट है, तो इसे बिल्कुल मिस मत करना। तो चलो इस माइंड ब्लोइंग मूवी का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। ह्यूगो एक ड्रग स्मगलर है। पुलिस की रेड में उसका करोड़ों का माल पकड़ा जाता है, उसके लोग मारे जाते हैं, जिससे वह परेशान है। तो वह फैसला करता है कि अगर नुकसान को बचाना है तो अपना खुद का एक भरोसे का आदमी पुलिस डिपार्टमेंट में होना जरूरी है। जैसे अंडरकवर पुलिस होता है वैसे अंडरकवर स्मगलर। तो वह अपने वफादार जवान लड़कों में से कुछ पढ़े लिखे लड़कों को इस काम के लिए सिलेक्ट करता है जिनका रिकॉर्ड क्लीन है। वो उनसे कहता है कि वह पुलिस डिपार्टमेंट में उसकी आंख और कान बन के रहेंगे। वो उन्हें पुलिस की ट्रेनिंग में भर्ती कराता है। इन्हीं में एक है एंडी, जिस पर ह्यूगो को ज़्यादा उम्मीदें हैं। जैसे ह्यूगो की सोच है वैसे ही सोच पुलिस सुपरिटेंडेंट वोंग की है। वो भी यही सोच रहे हैं कि उनका कोई भरोसे का टैलेंटेड ऑफिसर इस स्मगलरों के बीच होना जरूरी है, जिससे वह स्मगलरों की इलीगल एक्टिविटी को मॉनिटर कर सकते हैं। तो वह ट्रेनिंग ऑफिसर चैन के साथ मिलके जॉनी को सिलेक्ट करते हैं, जो उनके कैडेट का सबसे बेहतरीन स्टूडेंट है। जॉनी का ऑब्जर्वेशन कमाल का है, जिससे वोंग खुश होते हैं। जॉनी भी उसी पुलिस ट्रेनिंग सेंटर में ट्रेनिंग ले रहा है जहां एंडी है। जॉनी को अंडरकवर कॉप बनाने के लिए उसे ट्रेनिंग में से बस दिखावे के लिए रूल्स तोड़ने का इल्जाम लगा के बेदखल किया जाता है, जिससे एंडी दुखी होता है। मगर अब सही मायने में जॉनी की ड्यूटी शुरू होती है। छोटी मोटी गुंडागिरी से शुरुआत करके स्ट्रीट फाइट के जरिए वह ह्यूगो का ध्यान अपनी तरफ खींच लेता है। तो दूसरी ओर एंडी अपने साहस और हार्ड वर्किंग के जरिए डिपार्टमेंट में एक के बाद एक प्रमोशन पाते जाता है। दोनों ऐसी फील्ड में है तो जाहिर है दोनों का आमना सामना होता रहता है। दस साल गुजरते हैं, जॉनी बड़ा होता है तो अब एंडी भी बड़ा होता है। अब जॉनी ह्यूगो के लिए काम करता है तो एंडी ने पुलिस का नारकोटिक डिपार्टमेंट ज्वाइन किया है। जॉनी दिखावे के लिए एक म्यूजिक शॉप में काम करता है, जहां एक दिन एंडी म्यूजिक सिस्टम खरीदने आता है। जॉनी के सजेशन से एंडी खुश होता है। दोनों में दोस्ती सी हो जाती है। तभी एक दिन अचानक चैन की मौत होती है। चैन की मौत से जॉनी दुखी होता है। वोंग जॉनी को एक बिल्डिंग की रूफटॉप पे मिलने बुलाता है। अब सिर्फ वोंग ही वो आदमी है जो जॉनी की असलियत जानता है। जॉनी अंडरकवर ऑफिसर बन के तंग आ गया है। वो यूनिफॉर्म पहन के दुनिया के सामने आना चाहता है। वोंग बताता है कि डिपार्टमेंट के डेटाबेस में उसकी फाइल को सिर्फ वही एक्सेस कर सकता है, तो अगर उसने वो फाइल डिलीट की तो जॉनी को हमेशा के लिए एक स्मगलर बन के रहना पड़ेगा। वोंग जॉनी को प्रॉमिस करता है कि जैसे ही ह्यूगो का साम्राज्य खत्म होगा उसे इस ड्यूटी से छुट्टी दी जाएगी। वैसे होंग जॉनी को चाहता भी है तो वह उसे एक घड़ी गिफ्ट करता है। या एंडी अपनी अकलमंदी से गुंडों के मुंह से इंफॉर्मेशन निकलवाना जानता है, जिससे पूरा डिपार्टमेंट उस पर खुश है। तभी वोंग को जॉनी से पता चलता है कि आज रात ह्यूगो की किसी थाई स्मगलर के साथ ड्रग की डीलिंग होने वाली है। तो वोंग अपनी टीम की मीटिंग बुलवाता है, जिसमें एंडी भी है। डीलिंग में कैश किसी और जगह दी जाने वाली है, तो ड्रग्स किसी और जगह, ड्रग्स की डिलीवरी की जगह खुद जॉनी नहीं जानता, तो वो वोंग को उसके बारे में बता नहीं पाता। मगर ये काम ह्यूगो का राइट हैंड डेलो हैंडल करने वाला है। तो अब वोंग अपनी टीम के साथ ह्यूगो को रंगे हाथ पकड़ने की प्लानिंग करता है। अब जैसे ही एंडी को इस मिशन के बारे में पता चलता है, वो ह्यूगो को इस मिशन के बारे में इन्फॉर्म करता है। मगर अब ऐन वक्त पे ह्यूगो ये डीलिंग कैंसिल नहीं कर सकता, तो वो पुलिस को चकमा देने की प्लानिंग करता है। वोंग एंडी को एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर समझता है, तो वह उसे पसंद भी करता है। रात को वोंग और उसकी टीम सामने की बिल्डिंग से वॉच रखते हुए ह्यूगो का इंतजार करने लगती है। रेडियो चैनल से ऑन फील्ड ऑफिसर्स को अलर्ट रहने का आदेश दिया जाता है। अब ह्यूगो अपने आदमियों के साथ मीटिंग स्पॉट पे पहुंचता है। एंडी छुपके से ह्यूगो को रेडियो फ्रीक्वेंसी चैनल का नंबर भेजता है, जिसे सेट करके ह्यूगो पुलिस की सारी बातें सुन सकता है। रास्ते पे पुलिस के लोग ह्यूगो के लोगों पे नजर रखे हुए हैं। अब थाई स्मगलर ह्यूगो से मिलने आता है और उसे ड्रग का सैंपल देता है। जॉनी उसे टेस्ट करके बताता है कि वह ए वन क्वालिटी का है, तो ह्यूगो डीलिंग पक्की करता है और डेलो को फोन करके माल कलेक्ट करने को बोलता है। या थाई पार्टी को उसकी पूरी अमाउंट दी जाती है। तो दूसरी ओर वोंग ऑन फील्ड पुलिस को डेलो की कार का पीछा करने बोलता है। उनकी वह बातें ह्यूगो रेडियो फ्रीक्वेंसी से सुनता है, तो वह डेलो को फोन करके बताता है कि वह कार पोर्ट पे ले जाने के बदले रोड पे गोल गोल घुमाते रहे। ह्यूगो की वह बातें जॉनी सुनता है और जान जाता है कि पुलिस की एक्शन की खबर कोई तो ह्यूगो तक पहुंचा रहा है। काफी देर कार का चेस करने के बाद भी जब कुछ होता नहीं तो यहाँ वोंग भी जान जाता है कि ह्यूगो रेडियो चैनल से उनकी बातें सुन रहा है। वह एंडी को चैनल चेंज करने बोलता है। वोंग की इंस्ट्रक्शन सुन के एंडी टेंशन में आता है। कंट्रोल रूम में सब टेंशन में होते हैं कि तभी किसी के फोन की रिंग बजती है। फोन बज रहा होता है एंडी के असिस्टेंट मैको का। वोंग को अब मैको पे शक होने लगता है, तो वह अकलमंदी से रेडियो को पुराने चैनल पे स्विच करके पुलिस कार को मिशन अबॉर्ट करने की ऑर्डर देता है, जो ह्यूगो सुनता है। या जॉनी ह्यूगो के आदमी के साथ मजाक कर रहा होता है तो उसे उसकी बातों से पता चलता है कि ड्रग का कंसाइनमेंट लुंगफू बे पे उतरने वाला है। वो विंडो में खड़ा होके सामने वाली बिल्डिंग में खड़े वोंग को साइन लैंग्वेज में यानी मॉर्स कोड में ये बात बता देता है। तो अब वोंग अपनी सब पेट्रोलिंग कार्स को लुंगफू बे की तरफ भेजता है। एंडी सब देखते हुए भी बेबस रह जाता है, क्योंकि सबके सामने वह ह्यूगो तक ये बात पहुंचा नहीं सकता। यहाँ ह्यूगो थाई स्मगलर को ड्रग्स का पैसा देता है। तभी एंडी उस एरिया के सभी फोन पे कंप्यूटर के जरिए अननोन सोर्स से मैसेज भेजता है कि गैंग में कोई तो पुलिस से मिला हुआ है, तो मिशन को अबॉर्ट करे। वो मैसेज ह्यूगो के फोन पे भी जाता है, मगर अब बहुत देरी हो चुकी है। ह्यूगो डेलो को ड्रग्स समुंदर में फेंक के भागने बोलता है। पुलिस की कार्स उन्हें घेर लेती है। डेलो ड्रग्स को समुंदर में फेंक देता है। पुलिस उन्हें पकड़ लेती है। डीलिंग फंसने की वजह से ह्यूगो अपने सब आदमियों को शक की निगाहों से देखने लगता है। तभी वोंग अपनी फोर्स के साथ वहां आके युगो के साथ उसके सब आदमियों को अरेस्ट करता है, मगर ठोस सबूत न होने की वजह से वह युगो और उसकी गैंग को छोड़ देने का फैसला करता है। युगो वोंग से कहता है कि खामखा तुमने हमारे खाने पे पैसा खर्चा किया। वोंग उससे हंसते हुए कहता है कि मेरा तो सिर्फ हजारों का नुकसान हुआ है, मगर तुम्हें अपना माल जो समुद्र में फेंकना पड़ा है उससे करोड़ों का नुकसान जरूर हुआ होगा। वह सुन के युगो गुस्से से तिलमिला जाता है। अब दोनों जान जाते हैं कि मिशन के अनसक्सेसफुल होने की वजह है उनके दोनों के टीम में किसी गद्दार का होना, मगर दोनों नहीं जानते वो कौन है। मगर दोनों ये भी जानते हैं कि एक दूसरे के टीम में उनका वो कौन आदमी है। दोनों जान जाते हैं जो पहले गद्दार को पकड़ेगा जीत उसी की होगी। दोनों एक दूसरे को चैलेंज करते हैं। यहाँ एंडी मेरी से शादी करने जा रहा है तो वो नया अपार्टमेंट लेता है। तभी युगो उसे फोन करके बताता है कि उसका माल पकड़ा जाने की वजह से करोड़ों का नुकसान हुआ है। वह एंडी से कहता है कि वो ढूंढ के निकाले उसकी गैंग में वह गद्दार कौन है। एंडी उसे बताता है कि डिपार्टमेंट के कॉन्फिडेंशियल डेटा को वो एक्सेस नहीं कर सकता, तो वह उस अंडरकवर एजेंट का नाम नहीं जान सकता, मगर वो जो कोई है वो मॉर्स कोड इस्तेमाल करता है, मतलब साइन लैंग्वेज। वो युगो से कहता है कि वो उसकी गैंग के हर आदमी का बायोडाटा उसे दे। दूसरी ओर जॉनी वोंग से कहता है कि पहले वो उसके डिपार्टमेंट के उस गद्दार को पकड़े, उसके बाद ही उनकी अगली मुलाकात होगी। जॉनी मेंटल स्ट्रेस को दूर करने के लिए डॉक्टर ईवा नाम की साइकेट्रिस्ट से थेरेपी ट्रीटमेंट ले रहा है। वो ईवा को पसंद करता है, तो एक सेशन के दरमियान वो उसे प्रपोज भी करता है। वो उसे ये भी राज बताता है कि वो पुलिस ऑफिसर है, मगर ईवा उसे मजाक में लेती है। या एंडी का इंटरनल अफेयर्स में प्रमोशन होता है। पुलिस चीफ उसे बताते हैं कि उसे पहला काम यही करना है कि वोंग के डिपार्टमेंट में युगो का वो कौन जासूस है उसे ढूंढ के निकालना है। चीफ को गारंटी है कि एंडी ये काम कर पाएगा। एंडी सिर्फ हंसने के सिवा कुछ कर नहीं पाता। यहाँ युगो की गैंग के लोग अपनी इंफॉर्मेशन पेपर में लिखने में लग जाते हैं। युगो का बॉडीगार्ड केनू, जो एक अनपढ़ आदमी है, उसे बॉडीगार्ड का स्पेलिंग नहीं आता, तो जॉनी एनवलप पे वो स्पेलिंग लिख के उसे दिखाता है। अब ये सब इंफॉर्मेशन एंडी को देने युगो एक थिएटर पहुंचता है, जहां दोनों ने मिलने का तय किया है। युगो एंडी से कहता है कि जल्दी ही उसके ड्रग्स की शिपमेंट आने वाली है, तो उसके पहले एंडी उस गद्दार को ढूंढे। थिएटर के एक कॉर्नर में बैठा जॉनी उनकी वो बातें रिकॉर्ड करता है। अब जैसे ही एंडी एनवलप लेके थिएटर से निकलता है, जॉनी उसका पीछा करने लगता है। वो एंडी का चेहरा नहीं देख पाता, तभी अचानक उसका फोन बजता है तो वो छुप जाता है। अब एंडी भी समझ जाता है कि कोई तो उसका पीछा कर रहा है। दोनों पास ही खड़े होते हैं, मगर एक दूसरे का चेहरा नहीं देख पाते। अगले दिन युगो जॉनी को बुला के उससे कहता है कि उसका जल्दी शिपमेंट आने वाला है, मगर इस बार वह ये काम नए लड़कों को साथ रख के करने वाला है। वो जॉनी से कहता है कि दो दिन के अंदर वह उसके गैंग में छुपे उस गद्दार को पकड़ के रहेगा। युगो की नजरों से ऐसा लगता है कि अब वह सबको शक की नजर से देख रहा है।
जॉनी को युगो के ड्रॉवर में बहुत सारी टेप दिखाई देती है, जिस पर उस आदमी के साथ युगो की सारी बातचीत रिकॉर्ड है, जो पुलिस की टीम में उसका इन्फॉर्मर है। या एंडी नारकोटिक डिपार्टमेंट के सब लोगों की तहकीकात करने में लग जाता है। हालांकि उसे पता है कि वह गद्दार आदमी वो खुद है, मगर उसका असली मिशन होता है पुलिस के उस अंडरकवर एजेंट को ढूंढना जो युगो के गैंग में छुपा हुआ है। एंडी को पुलिस के डेटाबेस में एक ऐसी फाइल मिलती है जो पासवर्ड लॉक है, जिसमें उस अंडरकवर एजेंट के बारे में इंफॉर्मेशन है। एंडी को पता चलता है वोंग खुद मॉर्स कोड का एक्सपर्ट है, तो अब वो वोंग पे नजर रखने का फैसला करता है। वो ये काम मैको को देता है। दूसरी ओर युगो के गैंग का हर आदमी ये गेस करने में लगा है कि उनकी गैंग में कौन पुलिस का वो इन्फॉर्मर है। इसी माहौल में जॉनी की मुलाकात उसकी पुरानी गर्लफ्रेंड जिया से होती है, जिसे छह साल की बेटी है। जिया ये बात जॉनी से छुपाती है कि वो उसी की बेटी है। अब यहाँ मैको वोंग का पीछा शुरू करता है और वोंग उसी वक्त जॉनी से मिलने जा रहा है। जैसे ही वोंग बिल्डिंग की रूफ पे चला जाता है, मैको ये बात एंडी को इन्फॉर्म करता है और एंडी ये बात युगो को बताता है। जॉनी रूफ पे वोंग से मिलता है और उससे कहता है कि युगो का अगला ड्रग का शिपमेंट जल्दी ही किसी अनजान जगह उतरने वाला है। जॉनी ये भी बताता है कि युगो जल्दी ही उसके गैंग में छुपे उस गद्दार को पकड़ने का दावा कर रहा है। जॉनी की बातें सुन के वोंग इस नतीजे पे पहुंचता है कि अब जॉनी को युगो की गैंग से बाहर निकालने का वक्त आया है, इससे पहले कि वो पकड़ा जाए। मगर जॉनी चाहता है कि युगो का पकड़ा जाना जरूरी है। तभी जॉनी को फोन पे से पता चलता है कि युगो के आदमी वोंग को पकड़ने आ रहे हैं। युगो के आदमियों को आता देख मैको ये बात एंडी को बताता है, तो एंडी खतरे को भाप के पुलिस को उस बिल्डिंग की तरफ भेज देता है। या वोंग और जॉनी बिल्डिंग से निकलने की कोशिश करते हैं, मगर युगो के आदमी चारों तरफ है, तो वोंग जॉनी को बिल्डिंग की क्रेन लिफ्ट से भेजता है और खुद फ्रंट लिफ्ट से जाने लगता है। मगर डेलो वोंग को पहचान लेता है और उसे बिल्डिंग की छत से नीचे फेंक देता है। वोंग को मरा हुआ देख जॉनी शॉक में चला जाता है, क्योंकि वोंग ही उसका एकलौता सहारा था पुलिस फोर्स वापस लौटने का। तभी पुलिस भी वहां पहुंच जाती है। युगो का बॉडीगार्ड केनू जॉनी को कार में डाल के वहां से भागता है, तो डेलो पुलिस की गोली का शिकार बनता है। वोंग को मरा हुआ देख मैको भी खौफ में चला जाता है। वोंग की मौत से एंडी भी निशब्द हो जाता है। यहाँ केनू कार को शहर के बाहर लेके आता है, उसे भी गोली लगी है। मरते हुए वो जॉनी से कहता है कि वो जान गया है कि उनकी गैंग का वो गद्दार जॉनी ही है। वो जॉनी से कहता है कि अब ये सब छोड़ के भागने में ही उसकी भलाई है। डिपार्टमेंट की मीटिंग में वोंग के मौत की जिम्मेदारी एंडी अपने सर पे लेता है। अब वह युगो पे इस बात पे गुस्सा होता है कि उसने वोंग को मार डाला। युगो उससे कहता है कि उसने पुलिस को वोंग की मौत में बिजी रख के किसी और जगह अपना ड्रग्स का माल पिकअप किया है। एक तीर में दो निशान, उसका सबसे बड़ा दुश्मन भी मर गया और माल भी सेफली लैंडेड हुआ। युगो की बातें एंडी को सोचने पे मजबूर करती है कि वो जो कर रहा है वो सही है या गलत। उसकी वजह से एक ईमानदार पुलिस ऑफिसर की मौत हुई थी, ड्यूटी या प्रॉमिस, इसके बीच वो फंस जाता है। अब वो वोंग के कॉल मेमोरी के लास्ट नंबर को रीडायल करता है।
जो जॉनी का होता है। वह टैपिंग के जरिए जॉनी को बताता है कि वो उससे बात करना चाहता है। जॉनी उससे पूछता है कि वो क्या चाहता है। एंडी जॉनी को मिलने बुलाता है, मगर जॉनी उससे कहता है कि जब तक वह युगो को खत्म नहीं करेगा वो सामने नहीं आएगा। तभी न्यूज़ चैनल पे यह खबर दी जाती है युगो का बॉडीगार्ड केनू भी एक अंडरकवर कॉप था जो एंडी की चाल का एक हिस्सा होता है। वह सुन के युगो शॉक होता है। अब जॉनी युगो से कहता है कि उसे वेयर हाउस से माल को हटाना चाहिए वरना पुलिस वहां पहुंच सकती है। तो अब युगो जॉनी के साथ वेयर हाउस की तरफ निकलता है, मगर पुलिस की कार्स उसका पीछा कर रही है। एंडी जान जाता है जब तक पुलिस युगो के पीछे है वो वेयर हाउस नहीं जाएगा, तो वह पुलिस की कार को हटाता है। जॉनी मॉर्स कोड के जरिए एंडी तक वेयर हाउस की तरफ जाने की डायरेक्शन पहुंचाता है। युगो वेयर हाउस पहुंचते ही पैसे और ड्रग्स को कार में डाल देता है। अब जैसे ही युगो वहां से जाने निकलता है, जॉनी उसकी कार से उतरता है। आगे जाते ही युगो की कार्स को पुलिस की कार्स घेर लेती है। युगो भागने की कोशिश करता है। वो हेल्प के लिए एंडी को फोन लगाता है। तभी एंडी उसके सामने आता है। वो युगो को शूट करके उसे मार देता है। मिशन की इस सक्सेस से और वोंग की मौत के बदले से पूरा डिपार्टमेंट एंडी की जय जयकार करता है। एंडी केबिन में आता है तो जॉनी वहां उसका इंतजार कर रहा होता है। दोनों एक दूसरे को देख के खुश होते हैं। जॉनी एंडी से कहता है कि अब वो पुलिस फोर्स में लौटना चाहता है, उसका मिशन पूरा हुआ है। जॉनी एंडी से कहता है कि उसे सिर्फ इसी बात का अफसोस है कि वह युगो के उस जासूस को ढूंढ नहीं पाया जो पुलिस फोर्स में छुपा हुआ है। जॉनी की आइडेंटिटी वापस लाने के लिए उसकी डेटाबेस में पड़ी फाइल खोलना जरूरी है, मगर एंडी पासवर्ड नहीं जानता, तो अब जॉनी उसे वो पासवर्ड देता है जो वोंग ने उसे दिया था। एंडी डेटाबेस को चेक करने केबिन के बाहर जाता है कि तभी जॉनी की नजर एंडी के टेबल पे पड़े एक एनवलप पे जाती है। वो वही एनवलप है जिसमें अपनी गैंग की पूरी इंफॉर्मेशन डाल के युगो ने उसके उस जासूस को दी थी। वो देख के जॉनी के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। वो तुरंत समझ जाता है कि एंडी ही युगो का वो पुलिस फोर्स में छुपा जासूस है। एंडी जब वापस केबिन में लौटता है तो जॉनी वहां नहीं होता। टेबल पे पड़े फोल्डर को देख के अब एंडी भी समझ जाता है कि जॉनी उसकी असलियत जान चुका है। बदले की भावना से एंडी डेटाबेस में पड़ी जॉनी की फाइल डिलीट कर देता है, जिससे जॉनी का एज अ पुलिस ऑफिसर वजूद ही मिट जाता है। यहाँ जॉनी को समझ में नहीं आता क्या करे। वो उसकी ये कहानी ईवा को बताता है। वो ईवा से कहता है कि उसके पास कोई सबूत नहीं कि वो ये प्रूव कर सके कि वो पुलिस ऑफिसर है। अब जॉनी युगो की एंडी के साथ बातचीत वाली सीडी एंडी को भेजता है, जिसे मेरी सुनती है। वो समझ जाती है कि उसका फियांसे पुलिस की भेस में छुपा एक गद्दार है। जॉनी एंडी को फोन करके बताता है कि उसके पास एंडी के खिलाफ बहुत सारे सबूत है, जो अगर एक्सपोज हुए तो उसकी नौकरी तो जाएगी, ऊपर से गद्दार होने का कलंक भी लग जाएगा। जॉनी एंडी को उसी रूप पे मिलने बुलाता है जहां कभी वो वोंग से मिला करता था। जॉनी से मिलने जाते वक्त एंडी मेरी को मैसेज करके बताता है कि उसने ईमानदार पुलिस ऑफिसर बनने का फैसला किया है। एंडी रूफ पे पहुंचता है। वो जॉनी से कहता है कि वो उसे समझाने का एक मौका दे, मगर जॉनी उससे एक ही बात कहता है कि वो उसकी ये दलील कोर्ट में जज को सुनाए। एंडी उससे कहता है कि बदनाम होने से बेटर है वो उसे मार दे। अब जब जॉनी एंडी के सर पे गन लगाता है तभी वहां पे मैको आता है और जॉनी पे गन तान देता है। जॉनी उससे कहता है, तुम्हारा बॉस पुलिस फोर्स में छुपा एक मोल है, अब फैसला पुलिस स्टेशन जाने के बाद ही होगा। जॉनी एंडी को लिफ्ट से ले जाने लगता है कि तभी मैको जॉनी को शूट करके मार देता है। अब मैको एंडी को एक शॉकिंग राज बताता है कि वह भी पुलिस फोर्स में छुपा युगो का जासूसी था। भले युगो जिंदा नहीं है, मगर अब वो दोनों मिलके पुलिस फोर्स में काम करेंगे। वह एंडी से कहता है कि युगो की सब टेप को वह डिस्ट्रॉय करेगा। दोनों लिफ्ट से नीचे जाते हैं, मगर जब नीचे लिफ्ट खुलती है तो लिफ्ट में जॉनी की लाश के साथ मैको की भी लाश पड़ी होती है। एंडी ने ही मैको को मार दिया होता है। गद्दार की सजा सिर्फ मौत है। जॉनी की मौत के बाद ईवा जॉनी की सभी पर्सनल फाइल्स जो वोंग ने जॉनी को दी थी वो पुलिस के सामने डिस्क्लोज करती है। वह उन्हें सब सबूत देती है कि जॉनी ईमानदार अंडरकवर पुलिस ऑफिसर था। जॉनी का सरकारी सलामी के साथ बड़े रिस्पेक्ट से फाइनल रिचुअल किया जाता है, जिसमें जिया अपनी लड़की के साथ आई होती है और ईवा भी होती है। एंडी जॉनी से प्रॉमिस करता है कि वो उसके जैसा ईमानदार पुलिस ऑफिसर बन के दिखाएगा। मूवी यहाँ खत्म होती है। तो दोस्तों, comment में बताना आपको एक्सप्लेनेशन कैसे लगा, और हाँ, सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलना। फिर मिलेंगे नई मूवी के साथ। Thanks for watching.